ओम नमः शिवाय। देवी देवताओं को इंसाफ के लिए जाना जाता है। अदालतों से लेकर आम परंपराओं में भी देवी देवताओं की कस्में खाई जाती हैं और उन्हें इंसाफ का प्रतीक माना जाता है। इसके विपरीत छत्तीसगढ़ के बस्तर अंचल में आदिवासी समुदाय के लोग देवी देवताओं को भी सजा देते हैं। ये आदिवासी समुदाय सदियों से विभिन्न देवी देवताओं की पूजा करते आ रहे हैं। यहाँ देवताओं और इंसान का रिश्ता अटूट आस्था और विश्वास पर टिका हुआ है। दोस्तों नमस्कार, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। मनुष्य गलती करता है और उस अदालत में दंड तय करता है। सुनवाई के पश्चात जुर्म साबित होने पर सजा तय होती है, लेकिन केस काल में एक अदालत ऐसी लगती है जहां देवी देवताओं को भी उसके कर्म के अनुसार दंडित किया जाता है। क्षेत्र में देवताओं के प्रमुख भंगाराम न्याय के देवता माने जाते हैं, जो बाकी देवी देवताओं को श्रद्धालुओं, पुजारी, गायता व बुजुर्गों के आरोप के बाद दंड तय करते हैं, जो कि भादो जात्रा के नाम से प्रसिद्ध है। इस वर्ष में शनिवार को यह कार्यक्रम आयोजित हुआ, जहां गलती पाए जाने पर देवी देवताओं को दंडित किया गया। दोस्तों मेरी वीडियो पूरी देखें, अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। आपको बता दें, जिला मुख्यालय कोंडा गांव से करीब 60 किलोमीटर की दूरी पर सल्पी सर्पिलाकार केसकाल घाट की वादियों में मौजूद सदियों पुराना भंगाराम माई का दरबार है, जिसे देवी देवताओं के न्यायालय के तौर पर जाना जाता है। कहा जाता है कि भंगाराम की अनुमति के बिना इलाके में स्थित नौ परगना में कोई देवी देवता काम नहीं कर सकते। यहाँ पर साल में एक बार भाद्रपद शुक्ल प्रतिपदा को मंदिर प्रांगण में विशाल यात्रा या मेला आयोजित किया जाता है, जहां बड़ी तादाद में श्रद्धालु अपनी देवी देवताओं के साथ आते हैं। वहीं यहाँ महिलाओं का आना प्रतिबंधित है। ऐसी मान्यता है कि जिन देवी देवताओं की लोग पूजा करते हैं, अगर वो कर्तव्य का निर्वहन नहीं करते हैं तो उन्हीं देवी देवताओं को ग्रामीणों की शिकायत पर भंगाराम के मंदिर में सजा भी दी जाती है। इस दौरान देवी देवताओं की सुनवाई की जाती है और उन्हें एक कटघरे में खड़ा होना पड़ता है। यहाँ भंगाराम न्यायाधीश के तौर पर विराजमान होते हैं। यहाँ पर सुनवाई के बाद अपराधी को दंड दिया जाता है, वो आदि को वादी को इंसाफ मिलता है। अगर गांव में किसी प्रकार की व्याधि परेशानी दूर नहीं होती है तो ऐसे में गांव में स्थापित देवी देवताओं को ही दोष करार किया जाता है, जिसके चलते किसी बकरी या मुर्गी देवी देवता का स्वरूप मान सोने चांदी आदि के साथ लाट बैरंग डोली आदि को लेकर ग्रामीण भंगाराम यात्रा में पहुंचते हैं। मंदिर परिसर में देवी देवताओं की पूजा अर्चना के बाद अदालत लगाई जाती है, जिसके बाद देवी देवताओं पर लगने वाले आरोपियों की सुनवाई होती है और आरोपी पक्ष की तरफ से दलील पेश करने वाले पुजारी, सिरहा, माझी, गायता, पटेल आदि उपस्थित होते हैं। दोनों पक्षों की सुनवाई के बाद फैसला किया जाता है।
बाबा के मंदिर में गहरा गड्ढे नुमा घाट बना है, जिसे ग्रामीण कारागार कहते हैं। दोषी को सजा के रूप में गहरा गड्ढे में फेंक दिया जाता है, जिसके चलते लाट, बैरंग, आंगा, डोली आदि को इसमें डाल दिया जाता है। कहा जाता है कि इस तरह देवी देवताओं को दोषी करार होने के बाद सजा दी जाती है और उन्हें मृत्यु तक दंड तक दिया जाता है। मृत्यु दंड में मूर्तियां खंडित कर दी जाती हैं और निष्कासन में मूर्तियों को मंदिर में निकालकर बाहर बनी खुली जेल में रख दिया जाता है। इस दौरान मूर्ति के जेवरों को मंदिर में ही रख दिया जाता है। गांव वाले अपने संग जो भी वस्तु लाते हैं उन्हें यहीं छोड़कर जाना होता है। सजा की अवधि पूरी हो जाने के बाद मूर्ति को वापस मंदिर में स्थापित किया जाता है। अनिश्चितकालीन सजा के लिए देवी देवताओं को अपनी गलती सुधारने का मौका दिया जाता है। वे तब ही मंदिर में प्रवेश करते हैं जब वे लोक कल्याण का वचन ले देते हैं। देवी देवता ये वचन मंदिर के पुजारी को स्वप्न में आकर देते हैं। मंदिर वापसी से पहले संबंधित भगवान की पूजा की जाती है और पूरे सम्मान के साथ मूर्ति को मंदिर में स्थापित किया जाता है। इस दौरान मंदिर देवी का मंदिर हजारों लोगों से भरा रहता है। राम देवी से एक पुरानी किंवदंती जुड़ी है। कहा जाता है देवी ने बस्तर के राजा को स्वप्न में दर्शन दिए थे। देवी ने उन्हें कहा कि वे राज्य में प्रवेश करना चाहती हैं, जिसके बाद देवी के स्वागत के लिए राजा अपनी प्रजा के साथ पहुंचे, लेकिन इसी दौरान तेज तूफान आ गया। देवी घोड़े पर सवार पहले पुरुष रूप में आई, जिसके बाद वे स्त्री रूप में परिवर्तित हुई। केशकाल की घाटी में बना देवी का मंदिर देवी के प्रकट होने का स्थान है।